रुकिए, हम विधायक जी को फ़ोन करते हैं, क्या बोलते हैं विधायक जी। अभी सब लोग सुनिएगा, पूरा देश देखेगा कि क्या बोल रहे हैं।
कीजिए कीजिए, हमेशा आश्वासन देते हैं।
अभी हम अपने गिर गए थे सर, ऐसे बोलूँ।
हम्म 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 हम्म।
हमारे गांव के बहुत सारे शादियां तो इस कारण से कट गई कि हमारे यहाँ आने के लिए रोड नहीं है।
हम यहाँ पे क्षेत्र में घूमते रहते हैं भाई साहब, एक भी ऐसा गांव नहीं है कि जहाँ पे संपर्क सड़क नहीं हो, और आपके गांव में 400 आबादी, उसके बावजूद भी संपर्क सड़क नहीं है,
कोई आना ही पसंद नहीं करते हैं। जब आएंगे तब ना हम लोग के दुख को समझेंगे।
जब पाँच साल पहले दो गो बच्चा बच्ची डेथ कर गया था दिखावे के कारण पर न रह, सड़क न रहने के कारण हॉस्पिटल।
सड़क ना रहने के। नमस्कार, मैं AMIT CHAURASIYA और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak। आज हम मौजूद हैं इस्लामपुर प्रखंड के इचहोस पंचायत के भटवावाग को जोड़ने वाली सड़क पे, और हमारे साथ यहाँ के कुछ ग्रामीण हैं, और ग्रामीण ग्रामीण हमारे साथ इसलिए यहाँ पे मौजूद हैं क्योंकि ये एक अलग समस्या से जूझ रहे हैं। इनका समस्या ये है कि आज़ादी के 75 साल पूरा होने के बावजूद भी अभी तक इनके गांव में संपर्क सड़क नहीं बन सका है। इनका गांव का कुल आबादी अगर देखा जाए तो 300 से 400 कुल आबादी है, उसके बावजूद भी यहाँ पे सड़क का निर्माण नहीं हो सका है। बिहार के मुख्यमंत्री जो कि अपने आप को सुशासन बाबू कहते हैं, वो बताते हैं हर एक सभाओं में कि हमने बिहार के हर एक गांव को सड़क से जोड़ा है, लेकिन उनका क्या दावा सच है वो इस गांव में आकर के आप देख सकते हैं कि पिछले 75 वर्ष से यहाँ पे सड़क का निर्माण नहीं हो सका है। कुछ वर्ष पहले, मतलब कि एक एक वर्ष पहले यहाँ पे एक वीडियो वायरल हुआ था कि प्रसव के लिए एक महिला को खाट पे टांग करके इस्लामपुर अस्पताल ले जाया जा रहा था। बहुत चर्चा हुआ था उस वीडियो का, नेशनल न्यूज़ तक बन गया था, विधानसभा में इसका आवाज़ उठा था, लेकिन उसके बावजूद भी सरकार के उदासीन रवैये के कारण यहाँ पे सड़क नहीं बन सका। अब यहाँ के कुछ ग्रामीण हैं, हम ग्रामीणों से बात करते हैं कि सड़क के नहीं होने से इनको किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कुछ ग्रामीण हैं, देर ना करते हुए हम इनसे बात करते हैं और सरकार से इनका क्या क्या मांगे हैं वो आप देखिएगा और इनके समस्याओं को सुनिएगा। एक दादा हैं, बुजुर्ग हैं। दादा, एक बात बताइएगा कि आपका नाम क्या हुआ?
रामानंद सिंह।
दादा, सबसे पहला मेरा सवाल यही है कि आज़ादी के 75 साल पूरे होने के बाद यहाँ पे सड़क का निर्माण नहीं हो सका है, कितना आपको दिक्कत होता है?
बहुत परेशानी है बाबू। रोगी बीमारी खटिया पर टांग के ले जा हियै, खटिया पर टांग के लावा हियै। कोई रोगी बीमारी मर गेलै हार गेलै कोई देखे वाला ना है बाबू।
हर तरह से सुविधा है कि कोई परेशानी करे लगी ढोवे लगी तैयार नहीं है। ई घड़ी के ज़माना में खटिया पर टांग के लावा ले जाइए, कोई बीमारों पर है तो खटिया पर ले जाइए बाबू, खेते खेत कहाँ ले जेबी कहाँ करबै। बहुत इसके पीछे पाँच साल पहले दो गो बच्चा बच्ची डेथ कर गया था, दिखावे के कारण पर न रह, सड़क न रहने के कारण हॉस्पिटल नहीं ले जा सका आदमी।
सड़क ना रहने के।
बरसात के दिन था बाबू, ये चलते मर हर गया था। पिछले साल बरसाते में एगो प्रसव को खटिया पर टांग करके यहाँ तक माने कि सरकार के यहाँ तक गया, मीडिया वाले बिहार से आए, वो तेजस्वी जी भेजे, लेकिन फिर भी आज तक कोई उसका प्रभाव नहीं हुआ बाबू। आज भी हम लोग देखिए सामने है कीचड़ और पानी से भरा हुआ है, हम लोग कैसे आ जा सकते हैं। चार सौ घर के चार सौ आबादी है और आना जाना बंद है बाबू। चार हमारे गांव में बीस को पच्चीस को मोटरसाइकिल है, चार महीना बरसात में निकला ना है बाबू। चार
अच्छा, चार महीना आप लोग बरसात होता हो तो पैक हो जाता है,
हाँ, पूरा पैक हो जाते हैं बाबू, गाड़ी नहीं निकलता, साइकिल तक नहीं, पैदल चल के गिरा था पिछले साल, गिरा था, उसका पैर टूट गया था।
मतलब कि दुर्घटनाएं होते रहती है, लेकिन सरकार को आपके गांव पे, आपके गांव पे किसी प्रकार का कोई अथी नहीं सहायता
होते रहती है बाबू रोड के कारण ना, कोई सहायता नहीं बाबू, ना कोई बगल में हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल भी है तो इस्लामपुर में है, कहीं टांग के ले जाते हैं, करते हैं, दिखाते हैं, बहुत परेशानी है। हम ही एक्सीडेंट कर गए थे बाबू, तो समझिए कि देखने के लिए कोई नहीं तैयार था। बहुत नतीजा से हमें कंगन में एक्सीडेंट कर गए तो बहुत कठिनाई से फ़ोन के द्वारा बाल बच्चे पहुंचा तो चार घंटा बाद पहुंचा। यदि ये साधन रहता तो दस मिनट बीस मिनट में आदमी पहुंच सकता था बाबू। हम बच गए तो अपने अकबाल से बचे, भगवान बचाए, और क्या कर सकते हैं बाबू।
कुछ और भी ग्रामीण हैं, कुछ युवा वर्ग के लोग हैं, हम उनसे बात करते हैं कि युवाओं का क्या कहना है। भाई साहब, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम विकास कुमार हुआ।
विकास जी, एक बात बताइएगा कि आपके गांव में संपर्क सड़क नहीं है, कितना परेशानी होता है सर? शासन प्रशासन को क्या कहना चाहिए?
बहुत परेशानी है मेरा। हम लोग चार महीना गाड़ी नहीं आते हैं। हम लोग कोई भी डिलीवरी होता है, कुछ भी काम होता है तो हम लोग खटिया पर ला के काम करते हैं। हम लोग इतना परेशानी है कि सब कहना नहीं है। इसमें बहुत कीचड़ है, देख रहे हैं, आज तक ला कोई भी कोई काम नहीं करवाया यहाँ।
अच्छा, यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं भैया, जैसे कि यहाँ के क्षेत्र विधायक हैं, इससे पहले भी विधायक रहे हैं, आप ही के क्षेत्र के एमपी साहब भी हैं, मतलब कि बगल के ही हैं, तो उन लोगों का कोई साया यहाँ पे नहीं पहुँचा अभी तक?
वो लोग पहुँचा बाकी कुछ नहीं सुने वो लोग, बहुत नहीं सुन, कुछ भी सुना कर दिए।
वो लोग आपके बातों को मतलब कि अनसुना कर दिए।
उनको एप्लीकेशन तक गया बाकी डांट कर अपना आवाज़ से भगा दिए। यही चंद्रसेन जी विधायक डांट कर भगा दिए, एप्लीकेशन दिला कि जाओ देखा जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, ए, एक और युवा हैं, भैया से बात करेंगे विशेष।
चंद्रसेन जी।
आ, क्या नाम हुआ भाई साहब आपका?
मेरा नाम शुभम कुमार हुआ।
शुभम जी, एक बात बताइएगा, जैसे कि गांव में सड़क नहीं है, ठीक है, शादी विवाह हो गया या फिर अगर किसी कारणवश कोई दुर्घटना घटित हो जाता है तो आप लोग को आने जाने में कितना दिक्कत होता है?
सबसे पहले तो मैं Nalanda Dastak के सारे सदस्य को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा, जो कि आप लोगों ने हमारी समस्या को अपना समस्या समझकर हमारे बीच आए।
मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे गांव की बहुत सारी शादियां तो इस कारण से कट गई कि हमारे यहाँ आने के लिए रोड नहीं है। बहुत सारी बहन बेटियों की शादी इसलिए कट गई क्योंकि लड़के का पिता हो या लड़का के जानकारी हो तो पहला सवाल रखता है कि आखिर हम कर लेंगे तो उस गांव में हम जाएंगे कैसे। बहुत ज़्यादा ज़्यादा परेशानी है। शादी ब्याह हो, शादी ब्याह में सामान हो, अगर कोई डेट कर गया उसके श्राद्ध क्रम में हो, बढ़िया बढ़िया लोग हमारे गांव में आना पसंद नहीं करते हैं। हमारे गांव में आने से लोग कतराते हैं, हम लोग के लिए नहीं, सिर्फ ये रास्ता के लिए। सरकार से बस हम भी यही मांग करना चाहते हैं, जैसे पूरे बिहार के लोग हैं उस तरह से मेरे गांव के भी सदस्य आप ही का हैं, आप लोग हमें भी अपना समझें,
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि हम भी बिहार वासी हैं और नीतीश कुमार मेरी मांगों को पूरा कीजिए।
पूरा करें। जी हाँ, जहाँ भी जाते हैं हम लोग तो बोलते हैं कि आप तो नीतीश कुमार के गृह जिला के हैं, आपको तो कोई समस्या ही नहीं होगा। और आप देख सकते हैं कि नीतीश कुमार जी के गृह जिला में होते हुए भी हमारे गांव इतना समस्या शायद ही किन्हीं गांव को भी होगा।
सही बात है। हम यहाँ पे क्षेत्र में घूमते रहते हैं भाई साहब, एक भी ऐसा गांव नहीं है कि जहाँ पे संपर्क सड़क नहीं हो, और आपके गांव में 400 आबादी, उसके बावजूद भी संपर्क सड़क नहीं है।
कोई आना ही पसंद नहीं करते हैं, जब आएंगे तब ना हम लोग के दुख को समझेंगे।
कोई आवे नहीं, सड़कें नहीं।
जब आते ही नहीं तो क्यों क्या समझेंगे हमारे दुख को।
वोट के समय आते हैं,
वोट के समय आएंगे।
अच्छा, वोट के समय अभी पंचायत चुनाव आया हुआ है,
वोट के समय भी ऐसा स्थिति है कि इलेक्शन भी ऐसा टाइम में होता है ना सर कि गाड़ियां चल जाती है किसी न किसी रूप में। बरसात के मौसम में सरकार इतना उस्ताद है कि बरसात के मौसम में इलेक्शन भी नहीं कराती है। सबसे बड़ा मानो इसको कहा जा सकता है कि सरकार की, हाँ सरकार का बहुत प्लस पॉइंट है कि इस, उसी समय करवेगा इलेक्शन जिस समय सारा इलाका, जहाँ ऐसा इलाका और भी होगा कहीं, उस इलाका में भी गाड़ियाँ घोड़ा रैली वगैरह में जाने के लिए जा पाए।
प्लस पॉइंट है सरकार का। अच्छा, कुछ बच्चे भी हैं, हम बच्चों से बात करते हैं। भाई साहब, क्या नाम हुआ आपका?
पिंटू कुमार।
पिंटू जी, आप पढ़ने जाते हैं?
हाँ।
पढ़ने जाते होंगे, इस्लामपुर वगैरह जाते होंगे, तो पढ़ने जाते होंगे तो साइकिल से जाते होंगे, तो कितना दिक्कत होता है आपको पढ़ने जाने में?
हाँ। बहुत दिक्कत होता है, बहुत दिक्कत होता है।
हैं? पैदल भी जाते होंगे, साइकिल नहीं चलता होगा बरसात के दिन में। तो
हाँ, बहुत पैदल जाते हैं।
शासन प्रशासन को क्या कहना चाहेंगे, जो मतलब कि आपके विधायक जी हैं उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि हमारा सड़क बनवा दीजिए।
बनाइबे नहीं करते हैं, कहते कहते तो मर गए।
कहते कहते देखिए भाई साहब हैं, स्वाभाविक सी बात है कि यहाँ के जो बहुत सारे ग्रामीण हैं वो बता रहे थे कि हम शासन प्रशासन से शिकायत भी कि आप लोग किए भी होंगे, है कि नहीं, बहुत किए, लेकिन यहाँ के जो शासन प्रशासन है <coughs> हैं? देखिए उधर से एक बच्चा आ रहा था साइकिल से, वो गिर गया। एक और दादा है, दादा क्या नाम हुआ आपका?
दिनेश प्रसाद।
दादा एक बात बताइए कि देखिए यहाँ पे कीचड़ कितना है, अभी बरसात का दिन नहीं है, उसके बावजूद आप यहीं गांव के निवासी हैं, कितना तकलीफ होता है दादा?
हाँ हाँ, बहुत तकलीफ है। अभी देखिए एक बच्चा कीचड़ में उलट गया, उसका अभी जहाँ सामने आपको उलट गया, देखिए क्या हालत उसका है।
हाँ, अभी जस्ट उलट गया मेरे सामने।
और बरसात में क्या हालत हो, होता है।
हम्म हम्म हम्म।
बरसात में साइकिल मोटरसाइकिल सब घर में पैक कर हो जाता है।
अच्छा, बेटी पुतो हो गया दादा, उनको आने जाने में बहुत दिक्कत होता होगा।
आने में जाने में पैदल बेचारी आती है तो अपना घर में पड़ा रहती है।
उसका बाप माँ भी क्या करता है, ऐसा घर में कर देता है तो वही रहता है।
अच्छा, आप लोग विधायक विधायक जी के पास गए, जो अभी मौजूदा विधायक हैं उनके पास?
गए थे। हमारे अभी माननीय विधायक राकेश कुमार रोशन हैं जो इस्लामपुर विधानसभा क्षेत्र से आते हैं और उन्होंने हम लोग हमें समय हमें हर एक हर एक समय तो हम लोग वोट देते हैं, मतदान करते हैं और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। इसलिए बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं कोई भी इलेक्शन में कि चलो कम से कम बीस बार कोई विधायक आएगा तो मेरे यहाँ काम कर पाएगा। और राकेश जी तो हम लोग को बोले हैं, आश्वासन दिए हैं कि मार्च में आप लोग को टेंडर किसी प्रकार करके लगभग गेहूं कटने के समय आपको रोड बनवा
रुकिए, हम विधायक जी को फ़ोन करते हैं, क्या बोलते हैं विधायक जी। अभी सब लोग सुनिएगा, पूरा देश देखेगा कि क्या बोल रहे हैं।
कीजिए किसी हमेशा आश्वासन देते हैं।
अभी हम अपने गिर गए थे साहब, बोलूं।
हम्म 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 हम्म। हेलो,
हेलो जी सर नमस्ते।
विधायक जी नहीं हैं?
जी सर तो पी एम सी एच में है सर।
अच्छा, तबीयत वबीयत खराब है क्या?
किसी का देहांत हो गया है, वहीं गए हुए हैं।
अच्छा, उनसे बात नहीं हो सकेगा?
हाँ आएंगे तो सर बात करवा देंगे।
कितना देर में आएंगे?
सर ये तो हम नहीं कर सकते हैं।
चल, हम लोग हाँ वो पहचान रहे हैं हमको, मतलब कि <laughs> मतलब विधायक जी हॉस्पिटल गए हुए हैं ना?
जी हम पहचान रहे हैं आपको सर। जी जी।
ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम अब आपको सड़क का दृश्य दिखाते हैं कि कितना परेशानी होता होगा। हम कैमरामैन से दरख्वास्त कर रहे हैं कि सड़क का स्थिति और परिस्थिति को दिखाएं। नीतीश कुमार का गृह जिला है और गृह जिला में एक ऐसा गांव है भटवा बाग, वो आज़ादी के पचहत्तर वर्ष बाद भी मतलब कि सड़क के सुविधा से वंचित है। और यहाँ नीतीश कुमार का गृह जिला हम फिर बोल रहे हैं, और नीतीश कुमार अपने सभाओं में बार बार जितना भी दलीलें दे लें, जितना भी दावा कर लें कि हमने हर एक बिहार के हर एक गाँव को सड़क से जोड़ा है, लेकिन नीतीश कुमार जी, यहाँ के विधायक जी और यहाँ के सांसद जी, जरा आप हमारे वीडियो के माध्यम से देख लीजिए कि यहाँ के सड़क का क्या स्थिति है। यहाँ के एक भैया थे, वो बोल रहे थे कि हम लोग के गाँव में शादी लड़की पक्ष के लोग और लड़का पक्ष के लोग इसलिए नहीं करना चाहते हैं क्योंकि हमारे गाँव में सब कुछ सुखी संपन्न है, लेकिन यहाँ पे आने जाने के लिए सड़क नहीं है। और जिस गांव में जाने के लिए सड़क नहीं हो, वहाँ पे कोई भी पुत्र सॉरी कोई भी पिता अपने बच्ची को शादी विवाह करने के लिए कतराएंगे ही। हम एक बार फिर यहाँ के जो शासन प्रशासन है उनसे दरख्वास्त करना चाहते हैं कि यहाँ के जो ग्रामीणों का मांग है वो जल्द से जल्द पूरा किया जाए, ताकि इनको आने जाने में समस्या ना हो। हम ऐसे ही क्षेत्र के हर एक समस्या को आप लोगों तक पहुंचाते रहते हैं और आगे भी पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Nalanda Dastak। धन्यवाद।